नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में एकोन महत्वपून जानकारी हम लोग आप लोगों के लिए लेकर आएं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी खाने पीने वाली चीजों के बारे में बता रहे हैं जिससे ज़्यादा खाने से सिर्दर्द आपको हो सकता है जी यहां दोस्तों वेसे तो सिर्दर्द होने की कई सारी वज़न मानी जाती है लेकिन आपको जानकर हेरानी होगी कि खाने पीने वाली कुछ ऐसी भी चीज़े हैं जिनके ज़्यादा सेवन से सिर्दर्द होने की समावना काफी ज़्यादा बढ़ जाती है जी हाँ दोस्तों यह बात बिलकुल सत्य है खाने पीने वाले कुछ फूड ऐसे हैं जो आपके सिर दर्द को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो चली जानते हैं इसी कौन-कौन सी चीज़े होती है जिनको ज़्यादा सेवन करने से आपको सिर दर्द की समस्या हो सकती है सबसे पेले नमबर पर आता है अलकोहल अगर आप ज़्यादा शराब, बियर, रेड वाइन या ब्रांडी पीते हैं तो आपका सिर हमेशा ही दर्द करेगा वेसे तो अलकोहल वाली चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं पिना चाहिए क्योंकि सराब हल लिहास से सेहत के लिए नुकसान दाए की साबित होती है लेकिन अगर आपको शराब बियर आदी पीने की आदत ही है तो एकदम से इसे छोड़ देने पर भी सिर दर्द होता है जियां दोस्तो शराब आदी जैसी चीजों को कम से कम मातरा में पीना चाहिए ज़्यादा मातरा में पीने से आपको सिर दर्द की शिकायत ही रहती ही है लेकिन कोशिच यह भी करें कि इन बुरी आद्तों को जितना जल्दी हो सके छोड़ दे दोस्तों दूसरे नमबर पर आते हैं खटे फल खटे फलों में विटामिन C भरपूर मातरा में होता है विटामिन C की वज़े से आपका शरीर भोजन में से तामबे का आउशोशन ज़्यादा करने लगता है तामबा आपके सिर दर्द को बढ़ाता है इसलिए अगर आपको सिर दर्द की समस्या है तो खटे फलों को कम खाना चाहिए माईग्रेन के मरीजों को खटे अचार और चोकलेट को बिलकुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इससे सिर दर्द और भी तेजी के साथ होने लगता है अगले नमबर पर आते हैं प्रोटेन वाले आहर दोस्तों क्या आपको पता है कि प्रोटेन वाली चीजों के ज़्यादा सेवन से भी सिर दर्द होने लगता है क्योंकि जिन चीजों में प्रोटेन ज़्यादा मातरा में होता है उनमें Triftofen नाम का एक Emino Acid होता है जो आपके सिदर्द को बढ़ाने का काम करता है Smoked मचली को खाने से भी सिदर्द में बढ़ोतरी होती है इसलिए इस तरह की मचली को खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि इनमें Triftofen होता है जो सिदर्द को बढ़ाने में उत्प्रेर का काम करता है कुछ लोगों का शरीर Triftofen को टोड़ नहीं पाता और अगर आपका शरीर Triftofen को टोड़ नहीं पाएगा तो आपको सिदर्द होने लगेगा और यदि पेले से सिदर्द है तो उसमें और भी ज़्यादा इजाफा हो सकता है दोस्तो अगले नमबर पर आती है कौफी कौफी पीने से कुछ लोगों में सिदर्द होने की समस्या देखी गई है इसलिए जिन लोगों को माईग्रेन या सिरदर्द होने की समस्या है उन्हें कोफी कमातरा में या फिर बिल्कुल ही नहीं पीनी चाहिए लेकिन जिन लोगों कोफी पीने की आदत है उन्हें कोफी पीना एकदम से बंद नहीं करना चाहिए वरना आपके सेर में और भी ज़्यादा दर्द होने लगेगा कोफी को पीना धीरे धीरे करके आप कम कर सकते हैं जिन लोगों को माइग्रेन की समस्या है दोस्तो अगले नमबर पर आता है पनीर पनीर में टायरमाई नाम का एंजाइम होता है जो आपके बलड पेशर को बढ़ा सकता है जब आपका बलड पेशर बढ़ता है तो निश्चिती आपको सिर्दर्द होने लगता है यह बात भी सच नहीं है कि पनीर खाने के तुरंट बाद ही आपको से दर्द होने लगे हो सकता है कि पनीर खाने के 2-3 गंटे के बाद या फिर 6-6 गंटे के बाद आपके सिर में दर्द पेदा हो जाए अगर आपको सिर में हमेशा ही दर्द रेता है तो आपको यह जानने की जरुरत है कि कई पनीर के सेवन से आपका सिर दर्द तो नहीं हो रहा है दई में भी टाइना माइन होता है इसलिए जिन लोगों को हमेशा सिर में दर्द रेता है उन्हें दही भी कमात्रा में खाना चाहिए दोस्तो अब एक विशेश बात जो बाते हमने आप लोगों को बताईए यह अपनी जगे पर बिलकुल सही है दुरूस्त है लेकिन यह भी ज़रूरी नहीं कि यह चीजे खाने से अगर किसी एक व्यक्ति के सिर में दर्द हो रहा है तो दूसरे व्यक्ति के सिर में भी ऐसा ही हो लेकिन अलग-अलग व्यक्तियों के शरीर एक दूसरे से बिन होते हैं जिन व्यक्तियों का शरीर ट्रिफ्टोफेन और टायरामाइन एसिट को टोड़ नहीं पाता उनमें सिर्ध दर्ध होने के समस्याद जादा होती है तो हमारी इस जो जानकारी है इसमें जरूरी नहीं कि जो चीजे एक व्यक्ति के लिए लिहास से ये बिल्कुल फिट बेट है तो दूसरे व्यक्ति के लिए भी ये फिट बेट है तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो और जानकारी उम्हित करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना बुलें अगर आप लोग नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोड़ दबाए वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों बहुत बहुत धन्यवाद